And the drone's gonna take off in 1, 2 and 3.
चलिए दौड़िए भागिए और तुरंत फॉलो कीजिए।
Hello everyone, नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम, केम छो, कसा है पब्लिक, जोहार और कैसन बाड़ो रवा लोग। आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को थंबनेल से समझ ही गए होंगे, आज का जो वीडियो है हमारा काफी स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको DJI Mavic Mini 2 का unboxing करके दिखाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, आपके गप्पू ने DJI Mavic Mini 2 खरीद लिया है और जो भी मैं व्लॉगिंग वीडियो डालता हूँ अपने चैनल पे, उससे उसको और भी एक एक्स्ट्रा एज मिलेगा। मेरे जितने भी व्लॉगिंग वीडियोस है उसमें चार चांद लग के आएंगे। एंड फाइनली ये है वो DJI Mavic Mini 2। Just check this out guys, काफी अमेजिंग है ये drone. बहुत रिसर्च करने के बाद, बहुत स्टडी करने के बाद मैंने सोचा कि मैं DJI Mavic Mini 2 ही लूंगा। सेकंड थॉट्स आ रहे थे मुझे कि DJI Mavic 3 शायद ले सकता हूं मैं, बट उसकी कॉस्टिंग थोड़ी सी ज्यादा थी, तो मैंने सोचा कि पहले मैं DJI Mavic Mini 2 से स्टार्ट करता हूँ, उसके बाद धीरे धीरे जब एक्सपीरियंस हो जाएगा तब मैं mavic mini 3 पे शिफ्ट करूंगा। तो चलिए ज्यादा वक्त जाया ना करते हैं और आपको ये unboxing करके दिखाते हैं। इस वीडियो में मैं आपको unboxing के साथ साथ इसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं वो भी बताऊंगा, इसके जो महत्वपूर्ण स्पेसिफिकेशन है और जो प्रोमिनेंट स्पेसिफिकेशन है वो भी बताऊंगा, और भी बहुत सारे फन फैक्ट्स बताने वाला हूं मैं, और drone की स्टेबिलिटी, उसके गिम्बल की स्टेबिलिटी भी आपको दिखाऊंगा, और अगर पॉसिबल रहा तो कुछ फुटेज भी डाल दूंगा लास्ट में। और साथ ही साथ आप इसको कैसे इंस्टॉल करेंगे, कौन सी ऐप है जो आप डाउनलोड करेंगे अपने मोबाइल पे ताकि आप उसको फ्लाई कर सके। तो वीडियो पे बने रहे और आगे आने वाली सारी इन्फॉर्मेशन पे बारीकी से ध्यान दीजिएगा, because इसमें बहुत सारे माइन्यूट डिटेल्स मैं बताने वाला हूँ। So let's rock and roll. देखिए DJI mini 2 का fly more combo है। Fly more combo का कहने का मतलब ये है कि इसमें एक्स्ट्रा बैटरीज वगैरह है। अगर आप नॉर्मल drone लेते हैं तो आपको सिंगल बैटरी मिलेगी, बट इस fly more combo में आपको दो एक्स्ट्रा बैटरीज मिलती हैं। इस drone का वेट 249 ग्राम्स है और इसकी फ्लाइट टाइमिंग 30 मिनट्स है सिंगल बैटरी पे। क्योंकि ये fly more combo है तो हमारे पास दो एक्स्ट्रा बैटरीज है, टोटल 3 बैटरीज हो गई, तो डेढ़ घंटे का फ्लाइट टाइम हो गया हमारा। जो फ्लाइंग रेंज है, जो हाइट जिसको बोलते हैं कि कितने हाइट तक आपका drone जाएगा, इंडिया में पहले 15 मीटर्स तक का हमारा फ्लाई जोन हुआ करता था, लेकिन अभी गवर्नमेंट के न्यू रेगुलेशंस आए हैं जिसमें 120 मीटर्स तक हम ले जा सकते हैं अपने drone को। कहने को ये drone तो 15 मीटर्स लिखते हैं, लेकिन ये एक्चुअली में 500 मीटर्स तक जाता है। 500 मीटर जाने के लिए इनका जो अपना ऑथेंटिकेटेड ऐप है DJI Fly app, उसमें तो ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन एक थर्ड पार्टी ऐप है जो काफी फेमस ऐप है। उस ऐप का नाम अभी मैं आपको नहीं बताऊंगा। जब तक आप मुझे और भी आगे प्यार बरसाते रहेंगे, मेरे 1 लाख सब्सक्राइबर हो जाएंगे, तब मैं आपको उस ऐप का नाम रिवील करूंगा और उस टाइम पे भी मैं एक अपडेटेड वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप 500 मीटर तक जा सकते हैं उस थर्ड पार्टी ऐप के द्वारा। ये पैकेट पूरी तरह से सील्ड पैक है, लैमिनेटेड है। तो अब हम इसकी unboxing करते हैं और आप दर्शकों को दिखाते हैं कि DJI Mavic Mini 2 कैसा होता है अंदर से।
तो फाइनली मैंने लैमिनेशन हटा दिया है। लैमिनेशन हटाने के बाद बॉक्स कुछ इस तरीके का लगता है। यहाँ से आप इसको ओपन करेंगे, टाड़ा! यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर एक बैग दिया है ड्रोन के लिए, स्पेसिफिकली डेडिकेटेड बैग है ये ड्रोन के लिए, लेदर फिनिशिंग के साथ। काफी ब्रांड न्यू है, टैग्स वगैरह सारे लगे हुए हैं इनके ब्रांडिंग के साथ। काफी अच्छा बैग है। ये बैग का एक्सटेंडेड हैंडल है, आप चाहे तो इसको हटा के इसको और भी लंबा कर सकते हैं ताकि आपको टांगने वांगने में आसानी हो। फ्रंट साइड से बैग कुछ इस तरीके का लगता है। देखिए DJI का लोगो भी है, ब्रांडिंग वगैरह सारी चीजें हैं। तो चलिए वक्त ज़ाया ना करते हैं और आपको जो मेन चीज़ है वो दिखाते हैं, जिसके लिए आप काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। टाड़ा! ये है इसका मेन एक्सेसरीज और गियर। ये है आपका ड्रोन, ये है आपका मेन ड्रोन जिसको क्वाडकॉप्टर भी बोलते हैं। ये देखिए ये ब्रांड न्यू है, सील पैक पूरा। ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको एक एक करके दिखाने वाला हूँ। काफ़ी स्लीक सा है, काफ़ी हल्का है। जो उन्होंने वेट मेंशन किया है वो उसी वेट का है एंड काफ़ी प्यारा सा दिख रहा है। It's looking very cute. तो चलिए अभी हम इसको साइड में रखते हैं, आपको एक एक करके सारी चीज़ें दिखा देते हैं पहले, उसके बाद मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझाऊंगा। अब आ जाते हैं दूसरी चीज़ पे। सेकेंड चीज़ जो मेन चीज़ है वो है इसका रिमोट कंट्रोल। ये है इसका रिमोट कंट्रोल जिसको कंट्रोलर भी बोलते हैं। इसको भी मैं एक बार खोल देता हूँ एंड टडा, ये है इसका रिमोट कंट्रोलर। देखिए काफ़ी प्यारा है, पकड़ने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि इसमें लेदर कोटिंग है तो ये ग्रिप भी अच्छा दे रहा है, काफ़ी अच्छा ग्रिप दे रहा है, आपके हाथ से ये स्लिप नहीं करेगा। तो चलिए इसको भी हम साइड में रख देते हैं अभी फिलहाल। अब आ जाते हैं और क्या क्या है इसके अंदर। ये है एक और बॉक्स। अब देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या है। मुझे तो पता है क्या है, लेकिन आपको मैं बताऊंगा। इस बॉक्स के अंदर जो सबसे मेन है वो ये चीज़ है। ये है आपका बैटरी यूनिट। ये है बैटरी यूनिट। इसमें दो एक्स्ट्रा बैटरीज हैं। एक बैटरी का स्लॉट खाली है, वो एक बैटरी ड्रोन में ही लगा हुआ है, शायद वो लगा के ही दिया है उन्होंने। इसको भी अभी हम फिलहाल साइड पे रखते हैं और देख लेते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या है।
जो बैटरी है उसको चार्ज करने के लिए ये अडाप्टर दिया है इन्होंने। ये देखिए, ये यूएसबी अडाप्टर है, इसको भी मैं अभी साइड पे रख देता हूँ। और जो मेन चीज़ें हैं जिससे सारी चीज़ें कनेक्ट होंगी, ये उन्होंने कनेक्टर दिया है, ये केबल्स है, ये कनेक्टिंग केबल्स है, इसको भी मैं निकाल लेता हूँ। एक कनेक्टिंग केबल ये रहा और एक कनेक्टिंग केबल को यहाँ रख देता हूँ मैं। तो हमारा जो ये बॉक्स वाला पार्ट है ये कवर अप हो गया है। इतनी सारी चीज़ें थी इस बॉक्स में, द ब्लैक बॉक्स. तो चलिए अब देख लेते हैं और क्या-क्या चीज़ें हैं इस बैग में। ये है एक और ब्लैक बॉक्स। अब देख लेते हैं इसके अंदर क्या है। मेरे हिसाब से इसके अंदर यूज़र मैनुअल वगैरह होना चाहिए, मैनुअल किट होना चाहिए। जी हाँ, I guess यही था ये। ये देखिए, ये इतने सारे यूज़र मैनुअल हैं, कैसे आपको ड्रोन उड़ाना है, क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, सारे प्रोसेस इसमें समझाए हुए अच्छे से। आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, पढ़ना सही रहेगा, पढ़ेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। मैं भी इसको एक बार ज़रूर पढ़ूंगा, लेकिन मुझे पता है इसको कैसे इंस्टॉल करना है, तो अभी मैं इसको वापस से इसमें डाल देता हूँ। जो चीज़ें जहाँ रहती है उसको वहीं रखना चाहिए। तो अभी फ़िलहाल के लिए इसको मैं अभी साइड पे रख देता हूँ। अब देख लेते हैं इस काले पिटारे में और क्या है। ओ, ओ शिट, मेरे ड्रोन को थोड़ा सा चोट लग गया था। काले पिटारा तो अभी खाली है, ये इनको फ्रेशनेस के लिए दिया है, चू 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 चू। और यहाँ पे एक और चेन है ऊपर में, देख सकते हैं, इसको खोलेंगे हम और उसके अंदर से निकलेगा ये केबल निकला एक और, और ये है, देख लेते हैं क्या है, आपको दिखा देता हूं मैं। ये है एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स, जो पंखे हैं ड्रोन के, प्रोपेलर्स बोलते हैं उसको, एक्स्ट्रा दिया है इन्होंने। और ये जॉयस्टिक भी दिया है जिससे हम ड्रोन को कंट्रोल करते हैं। और ये रीसेट के लिए इन्होंने एक स्क्रू दिया है और ये एक और प्रोपेलर दिया है एक्स्ट्रा। चलिए बहुत बढ़िया। तो अभी फिलहाल के लिए इसको हम वापस से बैग में डाल देते हैं। तो हमारा ब्लैक बॉक्स वाला पार्ट तो खत्म हो गया। वो जो लेदर वाला बैग था ड्रोन का, वो सारी चीज़ें मैंने आपको निकाल के दिखा दी। अब वन बाय वन करके हम सारी चीज़ों को समझ लेते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं जो मेन है अपना टड़ा, ये अपना ड्रोन। सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं कि इसको कैसे ऑपरेट करते हैं। तो उसके लिए तो सबसे पहले मुझे इसको ओपन करना पड़ेगा और वो होगा यहाँ से। इसको ऐसे आपने खोला और ये पूरा ऐसे बाहर निकल जाता है। अब आपका ड्रोन फ्री हो गया। इसको रख देते हैं साइड पे। कुछ इस तरीके का लुक आता है ड्रोन का, काफी स्लीक, काफी प्यारा सा है, काफी छोटा सा, वेरी हैंडी। अगर आपको ड्रोन को खोलना है तो सबसे पहले आपको ऊपर वाले जो पंखे हैं प्रोपेलर्स, उसको खोलना है ऐसे।
क्योंकि जब तक आप ऊपर वाला नहीं खोलोगे नीचे वाला नहीं खुलेगा। अब फिर आप नीचे वाले को खोल दो, ये ऐसे उठ के खुलता है। ये देखिए, ठड़ा, ये है अपना खुलने के बाद ड्रोन। अब जान लेते हैं ये क्या चीज है। ये है इसका गिम्बल प्रोटेक्टर। ड्रोन के आगे एक गिम्बल लगा रहता है जो बेहतरीन इमेजेस और वीडियो कैप्चर करता है। तो ये वाली जो चीज है फाइबर की, ये ड्रोन के गिम्बल को प्रोटेक्ट करती है। इसको खोलने के लिए आपको यहाँ पे देखिए एक बटन दिया हुआ है, इसको प्रेस करके आप करोगे तो ये खुल जाएगा। ये है ड्रोन का गिम्बल, आप देख सकते हैं ये ड्रोन का गिम्बल है। अब आ जाते हैं इसके बैटरी वाले पार्ट पे। यहाँ पे जो स्टिकर दिया है आपको इसको थोड़ा सा हटाना पड़ेगा, वापस से मैं इसको लगा लूंगा बिकॉज मैं नहीं चाहता कि कुछ भी चीज़ें मैं डिस्टर्ब करूं इसकी। यहाँ पे आप देखिए एक छोटा सा यूनिट दिया है, आप इसको ऐसे प्रेस करोगे तो ये इसका बैटरी आ गया। तीन बैटरी है, एक बैटरी यहाँ लगी हुई है। बैटरी को आपको अगर निकालना है तो यहाँ ऊपर में एक जगह दिया हुआ है, इसको पकड़ के आप खींचो तो बैटरी निकल जाती है। और ये है बैटरी का स्लॉट। यहाँ पे आप जो दो स्पेस देख रहे हैं, दो जो होल्स हैं, एक तो आपका मेमोरी कार्ड का है, माइक्रो एसडी मेमोरी कार्ड लगती है, और ये आपका टाइप सी चार्जर है जिससे आप बैटरी लगे में भी चार्ज कर सकते हैं। प्लस ये आपका ड्रोन का डेटा ट्रांसफर के लिए भी यूज होता है। तो इसको मैं कर देता हूँ बंद। ये देखिए इसका गिम्बल है, टू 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 टू। यही गिम्बल है जो ऊपर नीचे मूव करता है और आपको बेहतरीन इमेजेस और वीडियोस खींच के देता है। सारा कमाल इसी गिम्बल का है और इसकी जो स्टेबिलिटी है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो अभी हम अपने ड्रोन को रखते हैं साइड में, जो हमारा क्वाडकॉप्टर है उसको साइड में रखते हैं। अब आ जाते हैं इस रिमोट कंट्रोलर पे। काफी स्लीक सा है रिमोट कंट्रोलर, पकड़ने में भी काफी अच्छा लग रहा है ये। It gives a great feeling कि आगे आने वाले जो व्लॉग्स हैं वो और भी बेहतरीन होने वाले हैं मेरे चैनल पे। ये जो दो स्पेस देख रहे हैं आप, जो छोटे से होल्स हैं ये दो, इसमें आपका जॉयस्टिक लगता है और जॉयस्टिक आपका दिया हुआ है यहाँ पे, आप इसको निकाल लें। एक जॉयस्टिक ये है और एक जॉयस्टिक ये है, और हम इसमें इसको क्लॉकवाइज घुमाएंगे और इसमें फिट करेंगे। अपना जॉयस्टिक लग गया है दोस्तों, ये देखिए। Now we can control and operate the drone. ये वाला जो आप देख रहे हैं ये रोटेट होता है और ये गिम्बल कंट्रोल करने के लिए यूज होता है, ऊपर नीचे करने के लिए। और जो ये वाला है इसमें आप अगर फ्लाई मोड में फोटोज वगैरह लेना चाहते हैं तो उसको क्लिक करके आप ले सकते हैं। और जो मेन पार्ट है वो है इसका एक्सटेंशन बार।
ये है इसका एक्सटेंशन बार जिसमें आप अपना स्मार्टफोन कनेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद जो भी सीन्स ड्रोन कैप्चर कर रहा है उसको अपने मोबाइल फ़ोन पे देख सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग वीडियो शूट कर सकते हैं। और उसी एक्सटेंशन के पीछे आपको ये केबल्स दिख रहे होंगे। देखिए कुछ इस तरीके का रहता है केबल। ये हो गया टाइप सी केबल जो आप अपने टाइप सी स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करेंगे, तब जाके आपका स्मार्टफोन इस कंट्रोलर के साथ कनेक्ट हो जाएगा, पेयर हो जाएगा। ये दो अलग अलग पोर्ट दिए हैं, दो अलग अलग केबल है, एक दूसरे मोबाइल फ़ोन के लिए, एक टाइप ए के लिए हो गया और ये आपका आईफोन वगैरह के लिए हो गया, एप्पल फ़ोन्स के लिए। ये दो उन्होंने सेपरेट दिए हैं। मैंने अभी टाइप सी लगा के रखा है क्योंकि मेरा जो स्मार्टफोन है वो टाइप सी है। ये वाली जो केबल है ये आपके अडेप्टर में लगती है जिससे आप अपना ड्रोन चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम अपना ड्रोन चार्ज कर लेते हैं क्योंकि बैटरी काफ़ी ड्रेन्ड आउट है, बैटरी काफ़ी लो है। पहले हम इसको चार्ज कर लेते हैं। फुली चार्ज होने के बाद जो भी फीचर्स हैं या जो भी फंक्शनैलिटीज़ हैं वो मैं आपको रूबरू कराऊंगा। तब तक वीडियो पे बने रहे। हम फटाक से चार्ज करके आते हैं और आगे की वीडियो कंटिन्यू करते हैं।
A few moments later.
तो चलिए फाइनली हमारा ड्रोन कुछ तो चार्ज हुआ है, काम चलाने लायक तो चार्ज हो चुका है। तो मैं आपको आगे की चीज़ें आपको दिखा देता हूँ। तो उसके लिए भी सबसे पहले मैं इस ड्रोन पे आने वाला हूँ। आप ड्रोन को ऐसे घुमाओगे पीछे की तरफ, ये जो बटन दिख रहा है आपको उसको अगर आप एक बार प्रेस करोगे तो ये लाइट जलती है। इसका मतलब एक चार्ज तो हो चुका है, क्योंकि कम्प्लीटली ड्रेन आउट था बैटरी तो अभी सिंगल लाइट दिख रहा है। जब आप यही सेम बटन को लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपका ड्रोन स्टार्ट होगा। ये देखिए हमारा ड्रोन स्टार्ट हो गया है। ये देखिए लाइट्स भी जल रही हैं, काफी प्यारा लग रहा है लाइट जलते हुए। एक लाइट आपको आगे की तरफ भी जलती हुई दिख रही होगी। आगे वाली जो लाइट है आप उसको डिसेबल भी कर सकते हैं ऐप के थ्रू, अगर आपको बैटरी बचाना है तो। जो मैं भी करने वाला हूँ, आगे वाली लाइट अननेसेसरी है तो उसके लिए बैटरी कंज्यूम क्यों करना। और अब आते हैं कंट्रोलर के पास। ये वाला जो पावर बटन देख रहे हैं आप, इसको लॉन्ग प्रेस करो। यहाँ कंट्रोलर के पीछे आप ये देख रहे होगे, ये आपका चार्जिंग पोर्ट है, आप इससे कंट्रोलर को चार्ज कर सकते हो। ये वाला जो बटन है ये पावर बटन है, इससे कंट्रोलर स्टार्ट होता है। एक प्रेस करोगे तो ये जो ग्रीन में दिख रही है ये आपको बैटरी लाइफ दिखाएगा कि कितना बैटरी बचा हुआ आपके कंट्रोलर पे। ये देखिए जैसे हमने ड्रोन को स्टार्ट किया, आप इसके गिम्बल की स्टेबिलिटी देख सकते हैं, काफी स्टेबल है इसका गिम्बल। तो चलिए अब फटाक से हम अपना मोबाइल स्मार्टफोन कनेक्ट करते हैं कंट्रोलर पे और आपको आगे की चीजें बताते हैं। अपने स्मार्टफोन को कंट्रोलर में कनेक्ट करने से पहले आपको जो ये DJI का जो लोगो दिख रहा है, ये DJI का फ्लाई ऐप है, इसको डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। ये आपको प्ले स्टोर पे भी मिल जाएगा, DJI के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, प्लस इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो चलिए अब अपने फ़ोन को कनेक्ट करते हैं कंट्रोलर से। उसके लिए आपको ये प्रोसेस फॉलो करना है।
इसको एक्सटेंड कर ले जहाँ तक पॉसिबल है। ये टाइप सी वाला जो केबल है आप इसको अपने पोर्ट पे फिक्स कर दें। आप देख सकते हैं मैंने अपने कंट्रोलर को अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर दिया है। अब हम इसका DJI ऐप खोलेंगे। जैसे आप ऐप खोलोगे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। आप चाहें तो यहाँ पे भी बहुत सारे यूजर मैनुअल दिए हुए हैं, सारे प्रोसेस समझाए हुए हैं। आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे कनेक्शन गाइड है, यहाँ पे जाना है। जैसे आप कनेक्शन गाइड पे जाएंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे आपको अपना मॉडल चूज करना है। यहाँ पे जितने भी DJI के ड्रोन हैं उनके मॉडल्स दिए हुए हैं, तो हम इसको स्क्रॉल करते हुए देखेंगे और ये है अपना मॉडल जिसको हमें पेयर करना है। इस पे क्लिक करा हमने और जो भी चीज़ यहाँ पे लिखी है हमें इसको फॉलो करना है। यहाँ पे इन्होंने लिखा है आपको यहाँ पे पहले आपको एक बार स्मॉल प्रेस करना है, फिर उसके बाद लॉन्ग प्रेस करना है। तो आप देखिए हमारा रिमोट कंट्रोलर स्टार्ट हो गया है। देखिए अब यहाँ पे जो जो प्रोसेस है आपको फॉलो करना है, मैं सारा सेटअप करके आपको दिखाता हूँ। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो इस रिमोट कंट्रोलर को ड्रोन से कैसे कनेक्ट करना है वो प्रोसेस बताया है। इसके लिए आपको सारे प्रोपेलर्स पहले खोल देने हैं और इसके बाद जो भी सारी प्रोसेस दी हुई है, जो भी सारे स्टेप्स बताए गए हैं इस ऐप में, आपको उसको फॉलो कर लेना है। आप देखिए ये कनेक्ट हो चुका है हमारा ड्रोन। मैंने जो आपको गिम्बल कंट्रोल वाला बटन दिखाया था, अब मैं जैसे उसको ऊपर नीचे करूंगा तो ये, ये भी ऊपर नीचे होगा। देखिए ये नीचे हुआ, अब ये ऊपर हो रहा है। अमेजिंग। ये देखिए ऊपर नीचे हुआ अभी, अब ये ऊपर हुआ। काफी स्टेबल है। अब चलिए इसको फ्लाई करके एक बार देख लेते हैं, छोटा सा एक फ्लाई कर लेते हैं। और इसकी फ्लाइंग करने के बाद जो स्टेबिलिटी है, जो इसका बैलेंस है ड्रोन का, जो DJI काफी फेमस है अपने बैलेंस के लिए, वो चेक कर लेते हैं। So finally we are about to take off the drone. Drone अब उड़ान भरने जा रही है, टेक ऑफ करेगी। चलिए जल्दी से जाइए भाग के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। 1 लाख का हमारा सब्सक्राइबर गोल है, उसको कंप्लीट कर दीजिए। उसके बाद मैं आपको और भी अपडेट्स दूंगा DJI Mavic Mini 2 के बारे में, सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा और जो भी लेटेस्ट फीचर्स है वो सारी चीजें आपको बताऊंगा उस वीडियो पे। तो जल्दी से जाइए भाग के चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। And the drones gonna take off in 1, 2 and 3। ये देखिए हमारा ड्रोन टेक ऑफ कर चुका है। आवाज आपको आ रही होगी, ये प्रोपेलर्स की आवाज है। और just check out the stability of the drone. ये ड्रोन का स्टेबिलिटी देखिए, ये ड्रोन का बैलेंस देखिए, काफी अच्छा है।
अमेजिंग स्टेबिलिटी गाइस, काफी अच्छा स्टेबल है, काफी स्टेबल है, एक जगह पे ही ये ड्रोन खड़ा है and what an amazing stability. तो ये था DJI Mavic Mini 2 Drone का unboxing और सेटिंग अप और इंस्टॉलेशन प्रोसेस। कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो पे समझा दिया है, एक्सप्लेन कर दिया है। अगर कोई बिगनर है, अगर कोई नया बंदा है, वो भी अगर इस वीडियो को देखेगा तो वो भी पूरा प्रोसेस समझ जाएगा कि कैसे इसको सेटअप करते हैं, कैसे अनबॉक्स करते हैं, क्या-क्या फीचर्स हैं और कैसे इसको ऑपरेट करते हैं। इस वाले ड्रोन के साथ आप 4K रेजोल्यूशन विद 30 FPS पे रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। पिक्चर क्वालिटी मिलेगी वो बहुत ही अमेजिंग होने वाली है, क्योंकि 4K और 30 FPS का बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन होता है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मैंने सारे डिटेल्स में आपको समझाई हैं, आपका जो प्रोसेस है उसको इजी करना मेरा मकसद था। So I hope I have done justice in this video. So please do like, share and subscribe my channel, because आगे आने वाले जो व्लॉग्स हैं वो काफी अमेजिंग होने वाले हैं, क्योंकि उसमें एक चार चांद लग गया है ड्रोन का भी। अब ड्रोन के शॉट्स काफी आने वाले हैं मेरे सारे वीडियोस पे और सारे व्लॉग्स पे, तो दबा के लाइक एंड शेयर कर दीजिए। And me signing off saying my famous quote, have no fear when Gappu is here. Bye bye.